कि sanatan dharma में महिलाओं का की बेपनाह इज्जत है। मैंने कहा इस बात को तो मैं अग्री करूंगी, मैं तो इस बात को बिल्कुल अग्री करूंगी, sanatan dharma में बेपनाह महिलाओं की इज्जत है।
हम्म। हम्म।
तो राजा दशरथ की बेटी का नाम स्वाहा हुआ करता था।
हाँ। हम्म।
राजा दशरथ की बेटी का नाम स्वाहा था और स्वाहा ने अग्नि देव से शादी की थी, इसलिए हिंदू धर्म में मंत्र के उच्चारण के बाद स्वाहा बोला जाता है, तभी वो पूजा पूरी होती है।
ओह!
अब आप सोचो,
क्या बात है! ये तो मुझे भी आज पता चला है।
अब आप सोचो कि एक पूजा आराधना भी तब पूरी हो रही है जब एक औरत का नाम लिया जा रहा है, जब एक महिला को सम्मान दिया जा रहा है, तब वो पूजा आराधना पूरी हो रही है।
क्या बात है!
मैं तो मतलब मुझे ऐसा लग रहा था।
देखिए ना, देखिए नाज़िया जी, आइडियोलॉजी देखिए ना अ, कि वो इस कायनात में जितनी भी चीजें हैं उसको ऑपोजिट नहीं, वो पैरेलल लेके चल रहे हैं। अगर जितना एक सम्मान एक मर्द का है उतना एक विमेन का भी है, जितना एक दरख्त का है उतना एक हवा का भी है। तो ये जो धर्म है, क्योंकि ये एक प्रैक्टिस है ना, लाइफ की प्रैक्टिस है। तो मैंने जितना, क्योंकि मैं भी वीडियो पे रिएक्ट करती हूँ, तो एक बैलेंस है और मुझे लगता है कि पूरे बैलेंस बनाए रखने का नाम ही जो है sanatan. अगर एक तरफ भी पलड़ा आपका गया तो वो बैलेंस बिगड़ जाएगा। यहाँ पे जब मैंने फर्स्ट टाइम टेम्पल विजिट किया था दो ढाई माह पहले, मैंने बहुत विजिट किया लाहौर में। गूगल पे टेम्पल आता था जब मैं जाती थी क्लोज, फिर टेम्पल आता था मैं जाती थी वहां पे सरकारी ऑफिस बन गया, फिर टेम्पल आता था जाती थी। खैर मेरा फर्स्ट टाइम था, मैं पूरा दिन मुझे लगा एक टेम्पल मुझे मिल गया, लेकिन मैंने देखा जितनी भी वहां पे मूर्तियां थी बिना नारी शक्ति के वो मंदिर मुकम्मल नहीं हो सकता। ये बैलेंस है, ये इस नेचर का बैलेंस है, इस कायनात का बैलेंस है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली इस्लाम की भी अगर हम बात करें, देखिए बहुत से मॉडर्न लोग हैं जिसको बड़े खूबसूरत तरीके से आप इम्प्लीमेंट करती हैं अपनी लाइफ में, मैं करती हूँ। लेकिन जो मुल्ला माफिया है, जो कि आपको पता है फेक लोग हैं, उन्होंने इतना ज्यादा लोगों को मैं कहती हूँ कि कट्टर बना दिया है कि वो अब मेरी और आप जैसे बंदे की स्पेस अब नहीं रही है। घर बैठो, दुपट्टा लो, आवाज हलाल हराम, इस चक्कर के अंदर जो एक डिवोटी बंदा है वो भी कंजस्टेड है।
पर शैला, मैं इस पर एक बात कहना चाहूंगी, मैं इस पर एक बात कहना चाहूंगी कि देखिए जो गलत है वो तो वो उसको तो गलत साबित करना पड़ेगा।
हाँ
आज अगर ऐसा वक्त आ चुका है कि गलत को गलत साबित करना पड़ेगा तो ठीक है, मैं उसके लिए तैयार हूं, मैं लेकिन मैं गलत को गलत साबित करूंगी।
सही हो गया। हाँ। हम्म।
देखिए अब मैं दूसरी बात पर आती हूँ कि पूरे कुरान में कई बार कसम का जिक्र है, कई बार कस्में खाई गई हैं, चाहे आप सूरह रहमान ही क्यों ना पढ़ लें, उसमें भी अ, पेड़ पौधे की खूबसूरती जो बताई गई है, अनार के दाने की खूबसूरती बताई गई है, अन, अनाज की खूबसूरती बताई गई है, पर उसमें भी कस्में खाई गई हैं।
हम्म।
तो मैं जानना चाहती हूँ कि इस बात, ऐसी बातों की कौन सी इज्जत हो सकती है या कौन सी खा-, कौन मतलब कौन सी इज्जत अफजाई की जा सकती है जिस बातों को यकीन दिलाने के लिए बहुत सारी कस्में खानी पड़े।
क्या हर रोज उठते बैठते सोते जागते हमें कसम खा करके दूसरों को यकीन दिलाना चाहिए? क्या ये सही है? हम बचपन में जब गलती से भी अपनी माँ के सामने कह देते थे कि नहीं कसम खुदा की हमने ऐसा नहीं किया है, तो माँ, हमारी माएँ क्या बोलती हैं, हर, हर बातों पे कसम नहीं खाई जाती है, बुरी बात होती है। तो तो आखिर कुरान हमें कसमें कसमें खिलाने की और कसमें दिलाने की बात क्यों करता है? बात सोचने वाली है ना कि क्यों करता है। देखिए, ये भारत नया भारत है, ये भारत बहुत खूबसूरत भारत है। मैं ऐलानिया कहना चाहूंगी कि इस भारत की पहचान ताजमहल से नहीं हो सकती है, इस भारत की पहचान जामा मस्जिद से नहीं होगी, बिल्कुल नहीं होगी। इस भारत की पहचान रामायण से हो रही है, इस भारत की पहचान भगवत गीता से हो रही है, इस भारत की पहचान संविधान से हो रही है, इस भारत की पहचान ऋग्वेद से हो रही है, भगवान राम से हो रही है। और जिसको इस भारत की इस नए पहचान से प्रॉब्लम है, मुझे लगता है कि उनको चले जाना चाहिए, क्योंकि पिछले जब तक कांग्रेस की सरकार रही है शैला, तब तक मंदिरें तोड़ी गई हैं, भक्त राम भक्तों के ऊपर शोभा यात्राओं पर पत्थरबाजियां की गई हैं, बहु बेटियों को छेड़ा गया है, हिंदू धर्म को खत्म करने की बात आज तक की जा रही है। जो धर्म साढ़े चार हजार साल से भी पुराना है, उस धर्म को जिस तरह से यहाँ की सरकार ने पहले नेहरू से लेकर के मनमोहन सिंह तक जिस तरह से मलाइन किया था, जिस तरह से करने की कोशिश कर रहे हैं, ये और बर्दाश्त नहीं हो सकता है, बिल्कुल नहीं हो सकता है। मैं कहना चाहूंगी आपके ब्रॉडकास्ट में सबसे पहली बार कि वाकई में इस नौ साल में हमारे भारत ने तरक्की की है और इससे कोई डिनाई नहीं कर सकता है, कोई इनकार नहीं कर सकता है। लोगों ने यहाँ तक कहा था, मुसलमान कम्युनिटी ने भारत में यहाँ तक कहा था कि अगर राम मंदिर बन गया तो सऊदी अरबिया हमें तेल देना बंद कर देगा।
एग्री।
लो भैया, अब तो सऊदी अरबिया के शहजादे आकर के जय सिया राम बोल रहे हैं, वो भी वो भी वो भी वो भी टेम्पल बना रहे हैं।
<chuckles> यस, वो उधर वो खुद भी तो टेम्पल बना रहे हैं सऊदी में तो।
हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का जो मकबरा है वो तोड़ दिया गया है।
हम्म।
अब आप सोचो उन पर फतवा कौन जारी करना चाहेगा, कौन क्यों नहीं करती है ये चिटिंगबाज, ये सड़क छाप, ये मदरसा छाप, ये लुंगी छाप मौलाना, जो झूठ, फरेब, धोखेबाजी, फितरा, ज़कात, भीख में हमेशा अपनी जिंदगी बर्बाद करते आए हैं, जिन्होंने अपने कौम की, मुसलमान कौम की बेटियों की जिंदगी तबाह बर्बाद कर करके रखी है, वो फतवा जारी करेंगे।
हम्म।
ये सच है कि हमने काशी बनाई, ये सच है कि हमने राम मंदिर बना दी, दुनिया की दुनिया का सबसे बड़ा खूबसूरत इस्कॉन टेम्पल भारत ने बना बना दिया। अब हम मथुरा बनाएंगे।
हम्म।
देखती हैं, देखते हैं हम और देखेगा पूरा भारत कि कौन से ठरके आजम की औलाद में कितना दम है।
हम्म। हम्म।
देखिए शैला, हम गंगा नदी के बारे में बात करते हैं, हम यमुना नदी के बारे में बात करते हैं, हम कावेरी नदी के बारे में बात करते हैं, हम फरजाना रेहाना अब्दुल्ला नदी के बारे में तो बात नहीं करते हैं।
हम्म।
इतिहास हमें क्या बताया है?
हम्म।
गंगा नदी बताया है। इतिहास हमें क्या बताया है? यमुना नदी बताया है। इतिहास हमें क्या बताया है? कावेरी नदी बताया है। हमें हिमालय हिमालय बताया है, हिमालय का चट्टान, हिमालय का पहाड़ बताया है। हमें अब्दुल्ला और और रहमतुल्लाह तो नहीं बताया गया।
हम्म।
तो जिस जिस इतिहास जो इतिहास है, उस इतिहास को जो भी खत्म करना चाहेगा वो खुद खत्म हो जाएगा,
हम्म। नहीं, हिस्ट्री को नहीं मिटा सकते, ये बात सच है, नहीं मिटा सकते, दबा सकते हो, वो मिट नहीं सकती, वो किसी और किताब में आ जाएगी, वो कोई और हिस्टोरियन लिख देगा।
कोई नहीं मिटा सकता।
लेकिन खैर, आपने जो पूजा की इस्कॉन टेम्पल में पांच घंटे, फिर छप्पन भोग भी रखे, sanatan dharma से आपकी अटैचमेंट काफी है और इस्लाम भी आप फॉलो करिए। मेरा एक सवाल है आपसे, क्या मुसलमान महिलाएं प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र modi को इस बार सपोर्ट करेंगी या नहीं? ये एक बहुत अहम सवाल है और भारत से मुझे बहुत ज्यादा लोग देखते हैं, तो उनके लिए ये जवाब जो है ना बड़ा जरूरी है।
सबसे पहले तो मैं कह दूं कि पांच वक्त मुकम्मल नमाज, तीस रोजा और कभी भी कोई भी लैलतुल कद्र या शबे कद्र नाजिया इलाही खान से ना छूटी है, ना छूटी है।
हम्म। क्या बात है, माशाअल्लाह।
तो नाजिया इलाही खान भरे बाजार चीखती है कि श्री नरेंद्र दामोदर दास modi जी मेरे सिर्फ प्रधानमंत्री नहीं है, मेरे आइडियल है, मेरे मुखिया हैं, इस देश के मुखिया हैं।
हम्म। जबरदस्त।
पिछले दिनों तैंतीस परसेंट वुमेन रिजर्वेशन के वक्त में करोड़ों मुसलमान महिलाएं रोड पर आ गई थी और कईयों ने तो, कितनों ने तो, कितनी मुसलमान महिलाओं ने तो हिजाब के साथ modi जी की तस्वीर को दूध से नहलाया था। कुछ दिन पहले कुछ दिन पहले मुसलमान महिलाएं modi जी के स्टैचू पर राखियां बांध रही थी सोने की।
ओ हाँ, वो मैंने देखा था, यस।
तो, तो अब आप मुझे बताएं कि मुसलमान महिलाओं को मान मर्यादा इज्जत देने वाले तो सिर्फ और सिर्फ श्री नरेंद्र दामोदर दास modi ही जी हैं, जिन्होंने इंस्टेंट ट्रिपल तलाक को बैन करा करके मुसलमान महिलाओं को इतनी बड़ी कुप्रथा से उनको उनको इंसाफ दिलाया।
हम्म।
ये जो खून के आंसू उन्नीस सौ चौरासी से शाहबानो और सायरा बानो सर्वोच्च न्यायपालिका में अपनी अपनी गुहार लगा करके रो रही थी और राजीव गांधी, इंदिरा गांधी, उसके बाद फिर मनमोहन सिंह को एक बार भी दिल में पीड़ा या दर्द नहीं जागी कि आखिर ये महिलाएं और कहाँ जाएंगी, अपनी सरकार से नहीं गुहार लगाएंगी तो कहाँ जाएंगी। पर किसी ने भी ऐसी गुहार नहीं सुनी और हर रोज हर रोज करोड़ों की तादाद में मुसलमान महिलाओं के चेहरे पर थूक देता था मुसलमान मर्द तीन तलाक के नाम पर, और बच्चा समेत रोड पर निकाल दिया जाता था। तो इस कुप्रथा से अगर बाहर निकालने वाले हैं तो श्री नरेंद्र दामोदर दास modi जी हैं। अपनी योजनाओं के द्वारा मुसलमान बेटियों को सशक्त बना करके scholarship के द्वारा आगे शिक्षित करने का बीड़ा अगर किसी ने उठाया तो श्री नरेंद्र दामोदर दास modi जी ने ही उठाया।
सही बात है।
अल्लाह के घर में अल्लाह की हिफाजत पर जाकर के हज करके महिलाएं अकेले आ सकती हैं, ये अगर इतनी बड़ी इज्जत अफजाई अगर मुसलमान महिलाओं की किसी ने की है तो वो सिर्फ श्री नरेंद्र दामोदर दास modi जी ही है। तो आप मुझे बताइए कि मैं और कौन से अल्फाज से, किन लफ्जों से बताऊं कि इस भारत में अगर कुछ चवन्नी अठन्नी और मदरसा छाप के कलेजे में दर्द उठा है तो उसका उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि इस भारत की भूमि की मुसलमान महिलाएं एकदम वन साइडेड श्री नरेंद्र दामोदर दास modi जी के लिए खड़ी हो चुकी हैं और कही हैं कि फूल खिलता है तो कमल का ही खिलेगा दो हज़ार चौबीस में, इसके अलावा कोई और फूल हम खिलने नहीं देंगे।
क्या बात है। नहीं, ये सच बात है। अगर हम भी अपने मुल्क की माइनॉरिटीज़ की बात करें तो गवर्नमेंट माइनॉरिटीज़ के लिए इतना नहीं करती है। किसी भी कंट्री का इतिहास उठा के देख लें, माइनॉरिटीज़ क्योंकि वो इतनी मेजॉरिटी में नहीं आती है, लेकिन मुसलमान तो खैर मैंने कभी उनको माइनॉरिटी में नहीं माना, हमसे ज़्यादा है भाई, सताईस करोड़, ये सेकंड बड़ी मेजॉरिटी है, लेकिन हमेशा खुद को माइनॉरिटी। लेकिन एक चीज़ है, जब हम रोड शो पे जाते हैं तो हम कहते हैं मुसलमानों को, जैसे आपने कहा कि ये भी उनके पास है, ये भी है, हम अपनी माइनॉरिटीज़ को क्या है, तो कहते हैं कि उनके खुद के लीडर, जैसे वो राहुल गांधी भी स्पीच दे देते हैं मुसलमानों के डिप्राइव किया जा रहा है, बी जे पी हिंदुत्व करिए, तो कहते हैं कि वो खुद कहते हैं कि मुसलमानों पे जुल्म हो रहा है। तो हमें और आपको तो पता है, क्योंकि हम मीडिया पे होते हैं, हमें पता है कि जो इक्वालिटी जिस तरह से बी जे पी लेके चल रही है, हिंदू muslim तो वो कर नहीं रही है। जो scholarship लड़कियों को दिया, मदरसा में कंप्यूटर लेके आया, ट्रिपल तलाक खत्म किया, रिजर्वेशन बिल ऐसा तो नहीं कि सिर्फ हिंदुओं के लिए है, पूरी कंट्री की muslim महिलाएं, कोई भी रिलीजन उनका हो सकता है। तो जो ऐसे लोग होते हैं जो आके बयानबाजी करके तो चले जाते हैं, लेकिन उसका कुछ लोग दिल में वो बात उतार लेते हैं। तो ऐसे लोगों के बारे में क्या कहेंगे जो सिर्फ कुछ घंटों के लिए कुछ भी बोल के चले जाते हैं?
नाइनटीन फोर्टी सेवन से लेकर के दो हज़ार तेरह तक कांग्रेस की सरकार रही है, बीच में एक आध बार, एक दो बार भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई है, लेकिन बहुमत से दो हज़ार चौदह में भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई है और दो हज़ार चौबीस में ये तीसरा शिफ्ट होगा हमारे भारत के प्रधानमंत्री और भारतीय जनता पार्टी का। अभी आप मुझे ये बताएं कि नौ साल में ये सारे मुसलमान अकबर बादशाह से फकीर बन गए, फकीर बन गए हैं। तो अगर बन गए हैं तो बन भी जाना चाहिए, क्योंकि भीख में और नहीं मिलेगा कुछ। अब और भीख फितरा ज़कात नहीं मिलेगा। अब तो अब कमाइए, मेहनत कीजिए। सारे लोग दुनिया में मेहनत करते हैं, मैं और आप मेहनत करते हैं।
हम्म, बिल्कुल नहीं लगता।
आप आप अपनी नींद खराब करके आप रोड पर उतरती हैं। कुछ दिन पहले आप आपको चोट लगी थी रोड शो करने के वक्त में।
हम्म हम्म।
आप जब रोड शो पर निकलती हैं तो ये मुसलमान अपने आप, आपके सवाल का जवाब नहीं दे करके आपको दुपट्टा उड़ा उड़, उड़ाने की बात करते हैं।
हाँ, जवाब नहीं होता ना।
तो जब मैं निकलती हूँ जब मैं निकलती हूँ तो मुझे सारे मुसलमान बच्चलन आवारा कहते हैं।
हाँ। हम्म
मुझे कहते हैं कि मैं फरेब फैला रही हूँ, मैं संविधान की बातें फैला रही हूँ, मैं अवेयरनेस फैला रही हूँ, मैं भारत की मुसलमान लड़कियों को मजबूत कर रही हूँ, ताकतवर कर रही हूँ, उसको सशक्त कर रही हूँ, उसको शिक्षा शिक्षित करने की कोशिश कर रही हूँ।
हम्म, जबरदस्त। हमें फख्र है आप पे। हम्म हम्म
मैं भारत की बेटियों को, मुसलमान बेटियों को यह बताना चाहती हूँ कि हमारी अपनी पर्सनल आइडेंटिफिकेशन है, हमें किसी भी मदरसा छाप लुंगी छाप के अंदर दब करके रहने करके रह करके उनके सेक्स टॉय बनने की जरूरत नहीं है।
हम्म
हमारे सीने पर चढ़ करके कोई कोई इस्लाम चलाएगा, इसका बीड़ा हमने नहीं उठाया है।
हम्म
तो अब आप मुझे बताएं कि ये कारोबार और कितने दिन कोई बर्दाश्त करेगा?
हम्म
ये झूठ का फरेब का, ये फितरा ज़कात का, ये भीख का फरेब और कितने दिन मुसलमानों का बर्दाश्त किया जाएगा?
हम्म, सही बात है।
भारत अब इस चीज के लिए तैयार नहीं है।
हम्म
और जो लोग ये नारे लगा रहे हैं, जो जो कांग्रेस की सरकार हो या आम आदमी पार्टी की हो या ओवैसी साहब जो ये बार बार कह रहे हैं, तो ओवैसी साहब ने कितनी बे-, मुसलमान बेटियों को बैरिस्टर बना दिया?
हम्म
खुद तो फॉरेन कंट्री से बैरिस्टर बनकर आए हैं।
हम्म
कितनी मुसलमान बेटियों को बैरिस्टर बना दिया, कितनी मुसलमान बेटियों को उन्होंने अपनी पार्टी में टिकट दे करके एम एल ए और एम पी बना दिया, कितनी मुसलमान बेटियों के लिए उन्होंने फ्री में अवेयरनेस कैंप लगा दिया और, और उनको संवैधानिक शिक्षा दिया।
हम्म हम्म हम्म, नहीं दिया।
देखिए, हवाबाजी से अब ये भारत नहीं चलेगा। आज भारत के प्रधानमंत्री को हर एक धर्म के लोग, हर हर मुसलमान महिलाएं अगर उनसे इतनी ज्यादा उनको इज्जत दे रही हैं तो उसकी वजह है कि उन्होंने काम करके दिखाया है, उन्होंने अपने कर्तव्य का पालन किया है, उन्होंने कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं करके हर एक के लिए काम करके दिखाया है।
हम्म हम्म हम्म
तो इसलिए आज उनको पलकों पे बिठाने पर ना नाजिया इलाही खान को झिझक हो रही है और ना भारत के नागरिक को झिझक हो रही है।
हम्म, ठीक है।
इंसान काम से पहचाना जाता है, शक्ल सूरत खूबसूरती से नहीं पहचाना जाता है।
काम से। बिल्कुल सही बोला आपने, काम से ही नाम है। आखिरी सवाल पूछेंगे, अपने शो का इख्तिताम भी करेंगे। आ, क्या दो हज़ार चौबीस में बी जे पी किसी मुसलमान को टिकट देगा कि इस बार भी बहुत बड़ी इनकार है? क्या कहेंगे इस पे?
अच्छा, मुझे एक बात बताएं शैला,
हाँ।
क्यों मुसलमान को ऐसा लगता है कि मुझे मैं पार्लियामेंट के अंदर जाऊंगी तो ही मेरी कम्युनिटी बहुत अच्छी हो सकती है? ये बात क्रिश्चियन तो नहीं बोलता है भारत का, ये बात बौद्ध तो नहीं बोलता है, ये बात ईसाई तो नहीं बोलता है, ये बात जैन तो नहीं बोलता है।
शैला, मुझे ऐसा लगता है कि भारत के प्रधानमंत्री किसी भी तरीके का कोई डिस्क्रिमिनेशन तो करेंगे नहीं, बिल्कुल नहीं करेंगे, ये तो मैं दावा ले सकती हूँ। लेकिन मैं साथ-साथ ये कहना चाहती हूँ कि मुसल, muslim मुसलमानों को अभी कुप्रथाओं से बाहर निकलने की जरूरत है, मुसलमानों को अभी शिक्षित होने की जरूरत है, मुसलमान कम्युनिटी को अभी संविधान फॉलो करने की जरूरत है और संविधान फॉलो करने की आदत डालने की जरूरत है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जब इन सारी चीजों पर खरे उतरना वो सीख जाएंगे तो मुझे लगता है कि जनता हाथ पकड़ करके, भारत की जनता बहुत खूबसूरत है, ये जो बिरासी परसेंट सनातनी है ना, इन्होंने नाजिया इलाही खान को भारत की बेटी बनाया है।
हम्म। हम्म।
मैं अपने आप नहीं बनी हूँ, मैंने अपने मुंह से माउथ पब्लिसिटी नहीं की है, इन्होंने बनाया है, क्योंकि इनको ऐसा लगा कि नाजिया भारत की बेटी स्वरूप नजर आती है।
सही बात। हम्म।
तो मुझे लगता है कि अगर भारत के मुसलमान संविधान को अपनी आइडियोलॉजी में ले आए, अगर भारत के मुसलमान वाकई में मंदिरों में लिबरल लिबरल पना दिखाएं, आप आप हर वक्त तलवार दिखा दिखा करके, आप नारे तकबीर पढ़ पढ़ करके आप ये साबित कीजिएगा कि आप जिहादियों की फौज हैं, आप अनपढ़ों की फौज हैं, तो ऐसी सूरतों में मुझे नहीं लगता है कि इन नागरिकों को, भारत के नागरिकों को मुसलमान को वोट करना चाहिए, क्योंकि वो वहां पर भी गंद फैलाना स्टार्ट करेंगे।
हम्म। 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 हम्म।
देखिए, दो मुसलमान, इसकी मैं एक मिसाल दे देती हूँ कि तैंतीस परसेंट वुमेन रिजर्वेशन बिल जब पास हुआ तो सारे लोगों ने सपोर्ट में वोटिंग की, सिर्फ दो मुसलमान ने विरोध में वोटिंग की।
मतलब जब तक हम्म। जी। हम्म।
दो मुसलमान ने, एक ओवैसी और एक जलील भाई जिनका नाम जलील है। तो इन्होंने यहाँ पर भी अपनी अपनी हरकत दिखा दी ना, यहाँ पर भी इन्होंने अपनी हरकत दिखा दी ना।
<chuckles> सही।
आप मान लीजिए कि पचास होता मुसलमान पार्लियामेंट के अंदर तो क्या होता,
हम्म। कोई बिल पास ना होता। <laughs> हाँ, अटक जाता।
वो फिर अटक जाता।
अच्छा, तो ये वजह है टिकट नहीं मिल रही।
तो मैं कह रही हूँ ऐसे जिहादी में नहीं, ये वजह नहीं है, ये मैं अपने परसेप्शन बता रही हूँ, ये मैं अपनी परसेप्शन बता रही हूँ, ये मैं अपने थॉट बता रही हूँ कि अभी भारत के मुसलमानों को अब एक शिक्षा और एक लिबरल थॉट लेकर के आने की जरूरत है और अपने आप को साबित करने की जरूरत है कि वो भारत का नागरिक है, वो जिन्ना और इस्लाम का मैसेंजर नहीं है।
अच्छा। हम्म। हम्म।
जिस दिन भारत का मुसलमान ये ये साबित कर देगा, मुझे लगता है कि हाथ पकड़ करके जनता पार्लियामेंट में ले जा करके बैठा देगी।
हम्म। ठीक है, और वैसे भी एजु, एजुकेट होना चाहिए, और जो बंदा एजुकेशन वाला होता है, तालीम याफ्ता होता है, उसके अंदर शऊर का होना भी बड़ा ज़रूरी है। अगर अगर कहते हैं ना कि मैं पढ़ा लिखा हूँ, तो मुझे डॉक्टर साहब ने कहा कि आप उनसे पूछो आपने आखिरी किताब कौन सी पढ़ी थी, जब मैं ये सवाल पूछूं तो मतलब कभी कुछ पढ़ा ही नहीं है। ये एक बहुत बड़ा अलमिया है हमारी सोसाइटी का।
अरे भाई, अपने मदरसे के बच्चों से इंडिया गेट के बाहर में मीडिया वाले ने पूछा कि हमारे भारत के राष्ट्रपति कौन है, उसको नहीं पता था।
लोग हाँ। हाँ।
एक छोटा सा पांच साल का बच्चा, उसने राष्ट्रपति, भारत के प्रधानमंत्री, भारत के कैबिनेट मिनिस्टर, इसरो का डिटेल सब दे दिया, क्योंकि वो एक स्कूल में पढ़ रहा था।
हाँ, तो नहीं पढ़ाया जाता। वो स्कूल जाता है।
हाँ, ये फर्क है, ये वाज़ेह फर्क है।
तो भाई मदरसे के बच्चे को के दिमाग में ये बात डाल दी गई है कि तुमको दुनिया से कोई लेना देना नहीं है, तुमको जिहाद के लिए तैयार होना है। तो ऐसे जिहादियों की जगह मुझे ऐसा लगता है कि मैं नाज़िया इलाही खान भारत के नागरिक को कहना चाहूंगी कि भाई ऐसे ऐसे जिहादियों को जगह पार्लियामेंट के अंदर मत दो।
हम्म,
मैं हाथ जोड़ करके आग्रह करूंगी कि जब तक ये जिहादी भारत की संस्कृति और संस्कार को सर झुकाकर ना माने, तब तक तो इनको चुनना खतरे से खाली नहीं है।
हम्म,
इसको मैं एक छोटे से आपको जोक में बता देती हूँ तो लोगों को भी समझ में आ जाएगा।
हम्म,
जब हम आम पेड़ से तोड़ते हैं ना तो वो हरा रहता है, पर उसको भी पकने के बाद गेरुआ बनना पड़ता है, और अगर गेरुआ नहीं बनता है ना तो कुचल कुचल करके कुचल कुचल करके चटनी बना करके उसको खाया जाता है।
हम्म, ठीक है।